सिक्षकों को अब एक गंटे पहले आने की जरुरत नहीं है एक गंटे पहले तक रुकने की भी जरुरत नहीं है केके पाटक ने केवल सिक्षकों से ये गुजारिश की है कि आप थोड़े पहले आ जाईए दस से थोड़ा देर पहले आ जाईए ताकि आप अपने स्कूल का मैनेजमेंट ठीक कर पाएं आप अपने स्कूल में जो प्रार्थना वगेरा होता है, इसकूलों को साफ करवा पाएं, ताकि 10 वजे से कक्षाएं प्रारंब हो जाएं केके पाटक जब कटिहार पहुँचे तो उन्हों ने कहा कि आप वैसे बच्चे जो थोड़ी कमजोर हैं, जो अच्छे से पढ़ भी नहीं पातें, उन पर विशेश कर ध्यान दें, क्योंकि मैं एक स्कूल गया था, जहाँ पर मैंने देखा कि 8 वी कक्षा का बच्चा चल रही थी, जहां नितिश कुमार भी केके पाटक को डिफेंड करने के लिए सामने आये, और विपक्ष का लगातार या आरोप था, कि केके पाटक जैसे अधिकारी को सिक्चा विभाग में नहीं रखना चाहिए, वो सिक्चकों को लेकर अनाप शनाप कहते रहते हैं, वो केके पाटक एक इमानदार ओफिसर है, लेकिन विपक्ष लगातार या आरोप लगा रहा था, कि कैसा इमानदार ओफिसर, जो मुख्य मंत्रे नितिश कुमार के फ्रेसले को भी नहीं मानता है, क्योंकि मुख्य मंत्रे नितिश कुमार ने विदान सभा में कह दिया था, कि क कख्षाए 9 से लेकर के पास तक चलेगी लेकिन आज केके पाटक खुच जब कटिहार पहुंचे तो उन्होंने शिक्षकों के बीच अपनी बात रखी और कहा कि आपको एक घंटे पहले आने के बिल्कुल ज़रुरत नहीं है 10 बजे से कक्षाए प्रारंब होगी 10 से 4 लेकिन आप थोड़े पहले आजाए थाकि बच्चे जब आए तो आपका स्कूल उनको ऐसा मिले कि वो आकर बैठ पाए पढ़ पाए इसकूल की जो साफ सफाई है वो आप करवाले इसकूल का मैनेजमेंट ठीक करवाले थाकि अतिहार पहुंचे तो यह तमाम बाते कहते नजर आए आपके पाटक के बयान को सुनिए और समझे कि सिक्षा विभाग को लेकर भीहार के सियासत में जो चल रहा है वो कितना सच है और कितना अफवा है अब कि अधिया गया सिक्षा पें बस आफ्या रोगे कि खोड़ा पहले आए खोड़ा देख रुटा रही है तो यह तो कमजूर बच्चे तैसे आज इन एक स्कूलों ने क्या था कि अधिये पच्चे की पन्ना नहीं रहा है इस आप नहीं पड़ता रहे हैं कि मैं यह नहीं कह रहा हूं कि नौ बज़े से लेकर कि पास मुझे तक अक्षाइन चलेंगी केकी पाटक कीवल इतना कह रहे है कि दस बज़े से लेकर के चार बज़े तक ही कक्षाइन चलेगी लेकिन वैसे बच्चे जो आटवी कक्षा में हो करके अच्छे से हिंदी नहीं पड़ पाते हैं उन पर आप लोग विशिष ध्यान दीजिए जब चार बज़े सारे बच्चे चले जाएं तो आप थोड़ा साफ भैल रहा है उसे कम करने के लिए उसे खत्म करने के लिए काफी है केगे पाटर ने कटिहार में यह साफ क्या दिया कि कक्षाइन दस बज़े सुबह से लेकर के शाम के चार बज़े तक ही चलेगी लेकिन सिक्षकों को थोड़े समय पहले आना है ताकि स्कूल का से नहीं पढ़ पाते हैं उन्हें वो विशेश पढ़ाई दे उन्हें वो पढ़ाए ताकि वो मजबूत बच्चों के साथ बैठ कर पढ़ पाए और हिंदी के सास्त बाकि तमाम दुश्य भी पढ़ पाए परनोर्मकरो जो सौचता है वो करता है ये लो मुझ मिठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या, और माबाबुजी क्या बोलेंगे? इसलिए मैं एक और मिठाई का डबा लाएं, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है अरे लोन अप्रूव हो गया, वो तो ठीक है, लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डबा अलग से लाया हो, अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama, बड़ा घर, आलिशान, जिन्दगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सक अड़े अड़े आप क्यों मूमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama, luxurious, lifestyle redefined